नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम तरुण, तुषार, तनु, तनुष्का या इसके अलावा जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के टी अक्षर से शुरू होता है, तो उन लोगों के जीवन में दो हज़ार बाईस में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। तो मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि टी नाम वाले लोगों के जीवन में दो हज़ार बाईस में क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके कैरियर के बारे में। मित्रों, आप में से जो भी जातक कारोबारी हैं, व्यापारी हैं, तो आने वाले समय में आपको अपने कारोबार, अपने व्यापार के क्षेत्र में अपनी रणनीति पर काम करना होगा, क्योंकि दो हज़ार बाईस में यदि आप अपने व्यापार के मामलों में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको कुछ परेशानी का सामना करना होगा, क्योंकि आने वाले समय में जो आपके दुश्मन हैं या फिर जो आपके प्रतिद्वंदी हैं, इन लोगों से आपके व्यापार में आपको चुनौती बहुत ज़्यादा मिलेगा। इसलिए आने वाले समय में आपको खुद को मजबूत करने का प्रयास बहुत ज़्यादा करना चाहिए, क्योंकि इन मामलों में यदि आप लापरवाही करते हैं तो आपको घाटा उठाना होगा, आपको नुकसान का सामना करना होगा एवं इसके अलावा आपको मानसिक तनाव का सामना भी करना होगा। लेकिन दो हज़ार बाईस में जो आपके मित्र हैं या जो आपके करीबी हैं, इन लोगों से आपको बहुत ज़्यादा सहायता मिलेगी।
तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके नौकरी के बारे में। मित्रों, आप में से जो भी जातक अब तक नौकरी की तलाश कर रहे थे तो आने वाले समय में आपको नई नौकरी मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। लेकिन आपको जो नौकरी मिलेगा, आपको जो काम दिया जाएगा, तो उस काम को करने में आप अपनी रुचि नहीं ले पाएंगे एवं इस कारण से नौकरी मिलने के बावजूद आपका लगभग हमेशा ध्यान नई नौकरी खोजने में रहेगा। एवं इसके अलावा आप में से जो भी जातक पहले से नौकरी करते हैं तो आने वाले समय में आपको आपके जीवन में आपके पुरानी नौकरी को लेकर असमंजस की स्थिति हमेशा बनी रहेगी एवं आपके ऑफिस में जो आपके सहकर्मी हैं, जो आपके कर्मचारी हैं, तो इन लोगों के साथ में आपका मनमुटाव होगा, इन लोगों के साथ में विवाद होने की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। लेकिन आने वाले समय में ऐसा कुछ करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको अपने नौकरी के क्षेत्र में कुछ परेशानी, कुछ समस्या का सामना करना होगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपकी सेहत के बारे में। मित्रों, दो हज़ार बाईस के शुरुआत में आपके सेहत के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा, लेकिन साल के मध्य में आपको आपके सेहत के मामलों में कुछ परेशानी का सामना करना होगा। एवं इसके अलावा आने वाले समय में जिस काम को करने से आपको खुशी मिले, जिस काम को करने से आपको मानसिक शांति मिले, तो इस प्रकार के काम को करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि दो हज़ार बाईस में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको मानसिक तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। मित्रों, दो हज़ार बाईस के अंत में डेंगू या इसी से मिलती जुलती कोई बीमारी होने की संभावना आपको बहुत ज़्यादा होगी एवं इस बीमारी के कारण आपको परेशानी का सामना, समस्या का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आने वाले समय में अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रति आपको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके प्रेम जीवन, आपके वैवाहिक जीवन के बारे में। मित्रों, आप में से जो भी जातक प्रेम जीवन में हैं एवं आने वाले समय से पहले यदि आपके प्रेम जीवन में कोई भी मतभेद, कोई भी परेशानी था तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत अवश्य होगा एवं आपके एवं आपके प्रेमी प्रेमिका के बीच में जो आपसी संबंध होगा तो वह संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। एवं दो हज़ार बाईस में आप दोनों के संबंध में, आप दोनों के रिश्तों में बहुत ज़्यादा मजबूती आएगी एवं अपने आपसी जीवन में आप खुद को पहले से ज़्यादा ऊर्जावान महसूस करेंगे। तो मित्रों, यही था टी नाम के लोगों के दो हज़ार बाईस का राशिफल। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, दो हज़ार बाईस में शनिवार एवं मंगलवार के दिन आपको सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए या करवाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम। राधे राधे।